सो गाइस, आज मैं इसको सबसे इंपॉर्टेंट पैटर्न सिखाने वाला हूँ ढोलक का, मीडियम स्पीड कहरवा। हमेशा बोलता हूँ अगर आपने ये पैटर्न बजा लिया तो आप ढोलक बजा लेंगे, कहीं पे भी बजा लेंगे, क्योंकि इस पैटर्न की कुछ खासियत है, किसी भी टेम्पो में बज जाता है। मैं दिखाता हूँ आपको पहले। आपने भी बहुत बार सुना होगा, जब भी मैं ढोलक टच करता हूँ वीडियोस में भी या वैसे भी, मैं यही पैटर्न सबसे ज़्यादा बजाता हूँ। ठीक है, मैं क्या बोल रहा हूँ, इसको अगर स्लो करना हो, गाना स्लो हो, रिक्वायरमेंट स्लो हो, तो ये यहां भी बज जाएगा, but at the same time अगर मैक्सिमम स्पीड चाहिए तो वहां पे भी बज जाएगा। तो ये इसकी खासियत है, दैट्स वाई ये आपको सीखना बहुत ज़रूरी है। और ये एक प्रोफेशनल वे है ढोलक बजाने का। जैसे हम पहले बजाते थे ना ऐसे पुराने ज़माने की ढोलक, तो अब सब लोग ऐसे बजाते हैं जिसमें छल्ले का भी यूज़ करते हैं, और यही पैटर्न है मेन। ठीक है, वो आज इसको सिखाऊंगा। सबको टाइम लगता है, मैं ट्राई करूंगा कि इस वीडियो में जितनी भी लंबी वीडियो हो पूरी देखनी पड़ेगी आपको, क्योंकि पूरा पैटर्न इसको सिखाऊंगा। और मैं अपनी तरफ से ट्राई करूंगा कि ये सीख जाए इस पैटर्न को, राइट। तो टाइम तो लगेगा ऑफ कोर्स, मुश्किल है, पर आपने पूरी वीडियो देखनी है। और आपको, आप में से बहुत सारे लोगों का ये पैटर्न सही नहीं है, मैं बता रहा हूँ आपको। ठीक है, तो आप साथ साथ देखो, ढोलक ले लो, साथ साथ फॉलो करो जो जो चीज़ें बताई जाएगी। ठीक है, और आ, आगे और भी बहुत सारी वीडियोज आएंगी अभी हम दोनों की, ये सीरीज कंटिन्यू रहेगी और इसमें बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें आपके लिए आएंगी। उसके लिए अभी सब्सक्राइब कर लो नीचे रेड बटन दबाकर, और बेल आइकन को दबाते हुए नोटिफिकेशन भी सेलेक्ट कर लो। साथ में वीडियो को लाइक भी कर देना, इंस्टाग्राम पे ज़रूर फॉलो करना Anuj lodhi 73 और कस्टम अंडरस्कोर ढोलक, और जो नया चैनल है Anuj lodhi व्लॉग्स, वहाँ पे भी सब्सक्राइब जाकर कर लो, यहाँ कहीं लिंक दे दूंगा मैं। चलो, तो मीडियम स्पीड कहरवा है इसका नाम। जो सबसे पहले हमने किया था उसका नाम क्या था? स्लो कहरवा, जबकि वो भी इस टेम्पो में बजता है, बट स्टिल वो स्लो कहरवा है। क्यों? क्योंकि इससे ज्यादा लिमिट नहीं है उसकी, इससे ज्यादा तेज बज ही नहीं सकता। वो तेज जब जा रहा है गाना तो उससे हमारे को फिर ये मीडियम स्पीड कहरवा पे शिफ्ट करना पड़ेगा। ये है इसका लॉजिक। कोई भी हम रिदम बजाते हैं, एक मैं कंडीशन बता दूं, हर पैटर्न का एक अपना टेम्पो होता है, हर पैटर्न का। अब वो पैटर्न का जो टेम्पो है वो ऊपर ले जाने में आपको प्रॉब्लम होएगी, पर उसको नीचे लाने में प्रॉब्लम नहीं होगी। कहने का मतलब ये मीडियम कहरवा स्लो कहरवा की जगह बच सकता है, पर स्लो कहरवा मीडियम कहरवा की जगह नहीं बच सकता। अब शायद क्लियर हो गया होगा। चलो तो ठीक है, धिट धीना तिट धीना धिट धीना तिट धीना धिट धीना तिट धीना। बोल तो बच जाएंगे, आज ही ये भी बोल बजा लेगा। परफेक्शन। ये लचक देखो आप, बेस में बहुत कुछ हो रहा है, यहाँ की जो एक सॉफ्टनेस है वो देखो आप, ये सारी ला, चीजें लाने में टाइम लगता है। चलो तो बोल है धीट धीना तीट धीना, टोटल आठ बोल है हमारे पास। पर अब इनको हम जब डबल में बजाएंगे तो धीट धीना तीट धीना, तो एक तरह से ये फोर बीट है। चलो तो बजेगा कैसे, ध्यान से समझना, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीजें बेस में हो रही है और बहुत सारी चीजें यहां हो रही है। पहले यहां समझो जरा। अब यहां पे धी लोअर फिंगर्स प्लस बेस, अभी बेस में क्या क्या कहां कहां होगा वो मैं बताऊंगा अभी आपको, अभी सिर्फ समझो। धी बजाया, ट सेम पॉइंट पे, जिस पॉइंट पे हमने धी बजाया था ना, सेम पॉइंट पे ट बजा, पर आवाज देखो धी ती धी, इसमें ही फर्क है सारा। जहां धी ये ध धा धिन ऐसी आवाजें आई, समझ लो बेस लग रहा है, ठीक। तो धी ट, फिर धी दोबारा और ना, ये हुआ फर्स्ट हाफ, धी ट धी ना, समझ। अब इससे आगे सेकंड हाफ ती ट, इसमें अब धी नहीं है, इसमें ती है, तो नो बेस इन्वॉल्व्ड, ठीक है। तो ती ट, फिर दोबारा धी ना, ये है हमारा पैटर्न पूरा, ठीक है। अब ये मत समझ लो हो गया, अभी तो डेप्थ में जा रहे हैं हम, ठीक है। बेस देखना इसका, तो ये बजाया धी ट धी ना ती ट धी ना। इंपॉर्टेंट ये है कि धी ट धी ये अंदर वाले बोल सॉफ्ट ना लाउड, फिर ती ट धी अंदर वाले बोल सॉफ्ट ना लाउड, ठीक। इतना क्लियर है अभी तक? आते हैं बेस पे, क्योंकि इसमें बेस में बहुत कुछ होगा। अब देखो जरा ध्यान से, धी हाथ कितना अंदर रखा है मैंने, लॉजिक है इसके पीछे, वो आगे बताऊंगा। तो धी बिल्कुल दबाते हुए, फिर ट में तो कोई बेस नहीं है, फिर दोबारा सेकंड धी में रिवर्स बेस, और ये खुला आ रहा है, पीछे आते हुए यहां से उठाकर थोड़ा सा धी, स धी ट धी ना ती ट, तिट के ट के साथ ये बेस इंडेक्स लगेगी हल्की सी, ठीक।
ती ट धी ना, ये है पूरा। तो देख लो दोबारा एक बार। धी, इसमें दबाकर थोड़ा सा धी बजाया, ट, फिर धी, ये वाला रिवर्स है ना, फिर ती, ट के साथ इंडेक्स और धी प्रॉपर स्लाइड ना, और उसके बाद ये स्लाइड मैंने हाथ वहीं रखा है जब आखिरी स्लाइड ली ना, धी ना, वहीं रखा है हाथ, और यहीं से पहला धी ट धी ना ती ट धी ना, मेरे साथ आओ, धी ट धी ना, यहां नहीं हाथ जाएगा, दूर तो ढोलक से कभी नहीं हाथ जाएगा। ये देखो मेरा हाथ दूर जा रहा है, मैं प्रॉपर उठाकर रिवर्स ला रहा हूं पर हाथ दूर नहीं जा रहा, ठीक। तो धी साथ में धी ट धी ना ती ट धी ना धी ट धी, एक बार और, और मेरे साथ, धी ट धी ना ती ट धी ना धी ट। मैंने नोटिस किया कि लास्ट स्लाइड लेने के बाद फिर पीछे आके आपने धिट किया। ये स्लाइड जहां खत्म हो रही है हाथ वहीं फ्रीज हो जाना चाहिए और वहीं से धिट बजेगा। एक बार और स्टार्ट, धी ट धी ना ती ट धी ना धी ट धी ना ती ट धी ना। ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट क्लोज। दोनों हाथ मेरे साथ बजाओगे। ये, ये हाथ समझ आ गया था बिल्कुल। अ, चलो मैं बोल बजूं, बजाऊं, बोलूंगा, सिर्फ ये हाथ बजाओगे आप, नो बेस, ठीक है। धी ट ट, देखो ये ना की जगह नहीं आना चाहिए, धी के सेम पॉइंट पे ही ट आएगा, ठीक। चलो धी ट धी ना ती ट धी ना धी ट धी ना ती ट धी ना। गुड, बहुत बढ़िया। तो अभी देखो कि हम स्लो जा रहे हैं, चीजें समझ भी आ रही है, चीजें फॉलो भी कर पा रहे हैं क्योंकि हम स्लो हैं। चलो अब दोनों हाथ कंबाइन करने की ट्राई करते हैं और अगली वीडियो मोस्ट प्रोबेबली आएगी जिसमें दोनों हाथों का कॉम्बिनेशन बनाना सिखाऊंगा इसको, ठीक है ना, तो आपको भी ऑफकोर्स। चलो तो दोनों हाथ, वन टू थ्री स्टार्ट। धी ट धी ना ती ट धी ना धी ट धी ना ती ट धी ना, गुड। धी ट धी ना ती ट, कोई नहीं, धी ना धी ट धी ना ती ट धी ना धी ट धी ना ती ट धी, चलते रहो। धी ट धी ना ती ट धी ना, गुड। वेट, तो ये देखो कि इजीली बज रहा है सो फार। अब इसमें बहुत सारी चीज़ें मिसिंग है बट स्टिल कंबाइन हो गया है, बोल सारे साथ में बज रहे हैं। अब इसको थोड़ा एक लय में बजाएंगे। आप लोगों ने बिल्कुल इसी मिनिमम स्पीड पे दो चार दिन तक इसको प्रैक्टिस करना है। उसके बाद यहाँ आप ट्राई करेंगे हम धी ट धी ना ती ट, ऑलमोस्ट डबल कर दिया हमने। धी ना ती ट, ट्राई धी ना धी ट धी ना ती ट, गुड। धी ट धी ना ती ट धी ना धी ट धी ना ती ट धी ना धी ट, क्या बात है, बज रहा है। धी ट धी ना ती ट, कंटिन्यू रखो। धी ट धी ना ती ट धी ना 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 धी ट धी ना ती ट धी ना। वेट, अभी देखो कि मैंने पहले गाड़ी को थोड़ा पुश दिया साथ बजाकर, उससे क्या था, माइंड में बात आ रही थी, बात चल रही थी, तो वो फिर मैं रुक गया, फिर इनकी गाड़ी चलती रही। ये होता है तरीका, ये है प्रॉपर सिखाने का तरीका।